नमो नमः। मंत्रमय जीवन हो। लेखांक एक, भूमिका। लेखक श्रीपाद लक्ष्मण Abhyankar. मंत्रमय जीवन ये एक विचारधारा है। इस विचारधारा पर गौर करने से पहले ये भी तो समझ लें कि मंत्र होता क्या है। मंत्र तो संस्कृत शब्द है। शब्द कल्पद्रुम में मंत्र शब्द को लेकर बहुत विस्तृत विवेचन है। प्रास्ताविक भाग ऐसा है। मंत्र पुल्लिंगम मंत्र्यते गुप्तम परिभाष्यते इति। मंत्रिंग गुप्त भाषणे प्लस घ यद्वा मंत्रयते गुप्तम भाषते इति। मंत्रिंग गुप्त भाषणे अच। तो मंत्र ये शब्द मंत्र इस धातु को घ अथवा अच ये कृत प्रत्यय लगकर बना पुल्लिंगी सामान्य नाम है। मंत्र इस धातु का अर्थ है गुप्त या गुपित बोलना। मंत्र ये तो सामान्य नाम है, लेकिन परंपरा के चलते उसको विशिष्ट अर्थ भी प्राप्त हुआ है। मराठी में गदी माडगुलकर जी का लिखा एक प्रसिद्ध गाना है। वेद मंत्राहूनि आम्हा वंद्य वंदे मातरम। हमारे लिए तो वंदे मातरम वेद मंत्रों से भी अधिक वंदनीय है। यहाँ के वेद मंत्र इस शब्द में मंत्र इस शब्द का पारंपरिक अर्थ समाया है। मतलब कि वेदों में जो पद होते हैं, वो मंत्र कहलाते हैं। ऋग्वेद के पदों को, मंत्रों को रुचा कहते हैं। वे ऊँचे पढ़े जाते हैं। यजुर्वेद के यजुष मंत्र गद्य स्वरूप हैं। वे हल्के पढ़े जाते हैं। सामवेद के सामन मंत्रों में गाने योग्य लय होती है। क्योंकि मंत्र मुख्यतः वेदों में है तो वे पवित्र भी हैं। उससे भी अहम बात है कि मंत्रों में मंत्र सामर्थ्य होता है। बंकिम चंद्र चटर्जी के वंदे मातरम इन शब्दों में भी देशभक्ति जगाने की शक्ति थी। वंदे मातरम ये उच्चार मंत्र सा सिद्ध हुआ। 1942 में महात्मा गांधी ने नारा दिया, चले जाओ। वे उद्गार भी मंत्र बन गए। मार्टिन लूथर किंग ने एक भाषण में कहा I have a dream वे शब्द भी मंत्र बन गए। प्रेरक शक्ति से युक्त जो भी उद्गार हो, वो मंत्र बन जाता है। यह ठीक है कि बहुतांश मंत्र वेदों में से प्रचलित हुए हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर कोई मंत्र किसी वेद में पाया ही जाए। राम, श्री रामरक्षा स्तोत्रम इस स्तोत्र में शुरुआत में ही शब्द है श्री राम रक्षा स्तोत्र मंत्रस्य। मतलब ये कि संपूर्ण श्री राम रक्षा स्तोत्र भी मंत्र है। प्रार्थना के मंत्रों से श्रद्धा बनती है, बढ़ती है। मंत्र श्रद्धायुक्त अंतःकरण से कहे जाने चाहिए। एक सुहावना गीत है, कौन कहता है भगवान खाते नहीं, बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं। मंत्र साधना हर कोई व्यक्ति कर सकता है। मंत्रों का अर्थ समझ लें और उन्हें याद किया जाए तो उनका मनन हो सकता है। इस तरह मंत्र को मन ही मन में बहुत समय तक और बहुत बार चलाते रहना, इसी को मंत्र का जाप कहते हैं। मंत्र के जाप से उस मंत्र का मंत्र सामर्थ्य जाप करने करने वाले में उतरता है, बढ़ता भी है। क्योंकि श्री रामरक्षा स्तोत्र भी मंत्र है, ऐसी कोई मर्यादा नहीं है कि मंत्र में इतने ही कुछ अक्षर होने चाहिए। ऐसा भी है कि कुछ लोग <clears throat> किसी एक ही एक मंत्र का जाप करते हैं, कुछ लोग कई सारे श्लोक स्तोत्र याद कर लेते हैं या उनका पाठ करते हैं। श्रीमद् भागवत जैसे पुराणों के पाठक पाठ के सप्ताह भी चलते हैं। ये तो मानना पड़ेगा कि दिन का, हर एक दिन का <clears throat> जितना अधिक समय मंत्र जाप में, मंत्र पठन में बीतेगा, उतना समय शुद्ध आचरण में ही बीतेगा। मंत्र जाप से, मंत्र पाठ से शुद्ध आचरण की लत लग जाती है। इससे मंत्र जाप के बगैर का जो भी समय बाकी कार्यकलापों में बीतता हो, उसमें भी शुद्ध आचरण बनते जाता है। अपनी मनस्थिति का प्रभाव अपने काम में अक्सर आता ही है। रसोई बनाने वाली स्त्री के मन में गुस्सा हो, कुछ नाराजगी हो, तो रसोई स्वादिष्ट पौष्टिक बनेगी ही नहीं। कोई भी काम बिगड़े मन से न होवे, इसलिए एक सही उपाय है कि मन में मंत्र पार्श्व संगीत जैसा घुलते रहे। मंत्र इस धातु का मूल अर्थ गुप्त, गुपित बोलना, ऐसा होने से अपने चहीते मंत्र का मन ही मन में मनन कहीं भी कभी भी चालू रह सकता है। संगीत क्षेत्र के कलावंत अपनी ही धुन में रहते हैं। गाने में बैठ जाए तो यही आर्तता रहती है कि शुद्ध स्वर लग जाना चाहिए।
एक लोकप्रिय मराठी संगीत नाटक में गाना है, सूर निरागस हो। निरागस मतलब शुद्ध। सूर निरागस हो मतलब गाना सच्चे शुद्ध सुर में हो। सुर वैसा निरागस होना, लग जाना, रह जाना, इसके लिए बहुत रियाज करना पड़ता है, करते रहना पड़ता है। सुरों की बात चल पड़ी है तो क्यों ना गौर करें कि जीवन का भी सुर होता है। अच्छी जीवनी का सुर अच्छा होता है। जीवन मंत्रमय बनाने से जीवन सुरमय हो सकता है। सूर निरागस हो, ये भी एक सशक्त जीवन मंत्र है। सूर निरागस हो, इस मंत्र से इस पर भी गौर हो जाए कि मंत्रोच्चारण भी सही और शुद्ध होने चाहिए। हर किसी उच्चारण में ध्वनि लहरें होती है, ध्वनि की लहरों में ऊर्जा होती है। कौन से मंत्र का उच्चारण कैसे करने से ऊर्जा का ऊर्जा का संचारण कैसे होता है, ये सब ऋषि मुनियों ने अनुभव सिद्ध किया है। वो अनुभव सिद्ध किया हुआ साइंस है, शास्त्र है। वैसे तो सुबह जग जाने से लेकर रात में नींद आने तक के दिन भर के सारे नित्य और नैमित्तिक कार्यकलापों के लिए मंत्र होते हैं, जिससे ये हो सकता है कि जीवनी जीना ही मात्र मंत्र साधना हो। प्रायः भारतीय तत्वज्ञान की धारणा ही यही है। मंत्र साधना मात्र अपने लिए ही हो, ये भी सही नहीं है। महात्मा गांधी जी के दैनंदिन कार्यक्रम में सामूहिक प्रार्थना होती थी। हम कल्पना कर सकते हैं कि इस सामूहिक प्रार्थना के समय में ही क्यों न हो, कितना बड़ा जन समुदाय प्रार्थना में मंत्रमुग्ध हुआ करता था। सर्वेत्र सुखिनः सन्तु, ये मंत्र भी वैश्विक विचार से परिपूर्ण है। वैयक्तिक और सामूहिक प्रार्थना के लिए भी अच्छा मंत्र है। इस अभ्यास के लिए मंत्र संस्कृत हो ऐसा इसलिए सोचा है कि उनसे गहरा अभ्यास हो सकता है, साथ ही साथ संस्कृत का भी अभ्यास हो जाएगा। कई लोगों को बहुत सारे मंत्र मालूम होते हैं, लेकिन उनका अर्थ मालूम नहीं होता, वैसा अभ्यास किया नहीं होता, उच्चार भी गलत होते हैं। हो सकता है कि गलत उच्चारण के कारण अर्थ का अनर्थ होता हो। लगता है कि मंत्रों का अभ्यासपूर्ण विवेचन बहुतों को पसंद आएगा, लाभदायी भी होगा। मंत्रों का पाठ श्रद्धापूर्ण अंतःकरण से होना चाहिए, ये तो जरूर सही है, लेकिन अनजाने में श्रद्धा अंतःश्रद्धा भी नहीं होनी चाहिए। इसके लिए भी मंत्रों का अभ्यास ही होना चाहिए। यदि मंत्रों का अभ्यास होना चाहिए तो सर्वेत्र सुखिनः सन्तु, इस मंत्र का भी अभ्यास कर लें।
सर्वेत्र सुखिनः सन्तु, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्। पहले पदच्छेद, सर्वे अत्र, यहाँ के सब सुखिनः सन्तु, सुखी होवें, सुखी रहें। सर्वे सन्तु निरामयाः, सब निरामय रहें। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, सबों को अच्छाई ही, भलाई ही मिले। माँ कश्चित दुखम आपनुयात, किसी को भी दुख न होवे। गौरतलब है कि सर्वे अत्र, यहाँ के सब, ऐसे कहने में यहाँ इस शब्द में पूरा विश्व समाविष्ट है। और भी गौरतलब है कि सर्वे सब सर्वे सब, इस शब्द में न तो मात्र मनुष्य, बल्कि पूरी चराचर सृष्टि समाविष्ट है। सर्वे संतु निरामया, सब निरामय रहे। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, सबों को अच्छाई ही, भलाई ही मिले। माँ कश्चित दुखम आपनुयात, किसी को भी दुख न होवे। ये सारे वैश्विक विचार हैं। अत्र यहाँ के, इसका भी मतलब समझना चाहिए कि जब कभी यह मंत्र बोला जाएगा तब, मतलब इस मंत्र की कोई भी काल मर्यादा नहीं है। अत्र इस शब्द में स्थल और काल दोनों अमर्यादित हैं। मंत्र का कुछ और अभ्यास भी कर सकते हैं, खासकर कुछ विशेष शब्दों का। जैसे अभी अभी सर्वे अत्र इन शब्दों का विचार किया, उसी तरह निरामयाः का मूल शब्द प्रातिपदिक निरामय, ये विशेषण है। निरामयाः ये निरामय का पुल्लिंग प्रथमा बहुवचन है। निरामय यानी निर प्लस आमय, आमय यानी रोग व्याधि। सर्वे संतु निरामयाः, सब निरामय रहें यानी सबकी सेहत चंगी रहे। माँ कश्चित दुखम आपनुयात, किसी को भी दुख न होवे। इसके बदले माँ कश्चित दुख भाग भवेत, माँ कश्चित दुख भाग भवेत, जिसके भाग में दुख आया वह दुख भाग। दुखों दुखों के कई कारण होते हैं। हिंसा सहनी पड़े तो वह भी दुख का कारण होता है। माँ कश्चित दुख भाग दुख मापनुयात, किसी को भी दुख न होए, ऐसी प्रार्थना में यह भी विचार है कि किसी को भी किसी भी तरह की हिंसा का अनुभव न हो।
हिंसा मात्र शरीर की नहीं, मन की भी होती है। आतंकवाद तो हिंसा का बीभत्स रूप है। कोई भी प्रार्थना जितनी बड़ी तादाद में बहुत सारे लोग एक साथ करें, उतनी उस प्रार्थना की ताकत बड़ी होती है। गांधी जी के दैनंदिन जीवन में सामूहिक प्रार्थना का अहम हिस्सा था। जीवनी मंत्रमय हो, इस विचार में तो दैनंदिन जीवन के कुछ नियत समय में ही प्रार्थना हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पूरा ही जीवन मंत्रमय हो, ये भूमिका है। ऐसा हो पाने के लिए जितने मंत्रों का अभ्यास हो पाए, उतना करना है। शुभमस्तु शुभमस्तु, शुभम अस्तु। सदा सर्वदा सबों का सब कुछ अच्छा ही हो, मंगलमय हो, ये भी प्रार्थना है, मंत्र है। शुभमस्तु।